Welcome everybody to my channel PR Advisors. आज बात करेंगे Saskatchewan Immigrant Nominee Program की। आप लोगों ने ऑलरेडी बहुत कुछ सुन रखा होगा कि अगर आपकी एनओसी इन डिमांड है सस्काचवान की डिमांड लिस्ट के हिसाब से तो आप अप्लाई कर सकते हैं और चांसेस रहेंगे कि आपको नॉमिनेशन मिल जाए। आज मैं सिर्फ इतनी बात करूंगा कि क्या एलिजिबिलिटी कंप्लीट करने के बाद चांसेस आपके हैं या नहीं हैं, क्योंकि एलिजिबिलिटी उन्होंने बोला है मिनिमम 60 पॉइंट्स अगर आपके 100 में से आउट ऑफ 100 अगर 60 पॉइंट्स है तो you are eligible under Saskatchewan Immigrant Nominee Program. और मैं बात करूंगा इंटरनेशनल जो स्किल्ड वर्कर की है, उसमें दो क्राइटेरिया आते हैं, एक आता है इन डिमांड लिस्ट और दूसरा आता है express entry. दोनों में आपको सस्काचवान पे अपना लॉगिन करके अपना ईओआई सबमिट करना पड़ेगा, एक्सप्रेशन ऑफ इंटरेस्ट। उसके लिए आप मिनी-, आपकी एनओसी जो है इन डिमांड में होनी चाहिए और उसके अलावा आपके मिनिमम 60 पॉइंट होने चाहिए। तो अगर आपकी ये क्राइटेरिया है तो आप अपना सबमिट कर सकते हैं। बट मैं आपको ये बताऊंगा कि अगर आपके 60 पॉइंट्स बन रहे हैं और आप और आपकी डिमांड इन डिमांड में भी है तो आपको कोई एजेंट और कंसल्टेंट बोल रहा है कि आपकी नॉमिनेशन आ जाएगी, तो आप बिल्कुल उनकी मत सुनिए, because आपको मैं आज क्लियर करके स्टेप बाय स्टेप बताऊंगा कि कितने पॉइंट्स होंगे तो आप आप अबव क्राइटेरिया आ जाएंगे। तो सबसे पहले आउट ऑफ 100 जो 30 पॉइंट्स हैं वो हैं अगर अडेप्टेबिलिटी के, that means 20 points आपको मिलेंगे अगर आपका क्लोज रिलेटिव है। तो बहुत सारे चांसेस है अगर आपका कोई क्लोज रिलेटिव सस्काचवान में रहता है तो आपकी I would say 90 to 95% आपके चांसेस है कि आपको EOI submit करने के बाद आपको पॉजिटिव रिस्पॉन्स आ जाएगा, because आप अबव कट ऑफ पहुंच जाएंगे। और उसके बाद जो 10 पॉइंट्स रहते हैं अडेप्टेबिलिटी में वो रहते हैं 5 पॉइंट्स होते हैं आपके अगर आ-, वहाँ पे आपने काम कर रखा है और 5 पॉइंट्स अगर आपने वहाँ पे स्टडी कर रखी है। उसके अलावा जो 70 पॉइंट्स बचते हैं, जो मेरे जैसे और आपके जैसे, मान लीजिए आपका कोई वहाँ पे नहीं है, स्टडी नहीं कर रखी, तो आपके पास सिर्फ 70 पॉइंट्स बचेंगे। और 70 में मैं आपको बता दूं 23 पॉइंट मैक्सिमम अगर लेकर चले तो आप मास्टर डिग्री वैल्यूएट करवा रखी है, आपको ट्वेंटी, 23 पॉइंट्स मिल जाएंगे। मैं स्क्रीनशॉट ऊपर डालता रहूंगा, आप देखते रहिए। उसके बाद लैंग्वेज की बात करें, अगर सी एल बी 8 है, 7.5 इन लिसनिंग और 6.5 in all other, uh, writing, speaking और रीडिंग, तो आपको सी एल बी 8 है, आपको मैक्सिमम पॉइंट 20 मिल जाएंगे, आपके पॉइंट 43 हो गए। और आपको मान लीजिए अगर 5 साल का एक्सपीरियंस है तो आपको 10 पॉइंट मिलेंगे, तो 53 हो गए। उसके बाद एज आपकी 21 से लेकर 34 के बीच में है तो आपको मैक्सिमम पॉइंट 12 मिल जाएंगे, फिर भी आपके पॉइंट 65 बनते हैं। तो 60.5 पॉइंट्स इनफ नहीं है क्योंकि लास्ट कट ऑफ 69 गई थी। अगर आपको कोई एजेंट बोल रहा है कि इस प्रोफाइल पे आपकी पीएनपी नॉमिनेशन आ जाएगी तो बिल्कुल गलत बोल रहा है, उसकी मत सुनिए।
उसके बाद सेवेंटीज़ में 65 पॉइंट हो गए। अगर आपके फाइव पॉइंट्स अभी भी रहते हैं, अगर आपको 10 साल का एक्सपीरियंस है मान लीजिए, तो आपको और फाइव पॉइंट्स मिलेंगे, तब आपके 70 हो जाएंगे without any points for adaptability, तो आप अबव कट ऑफ पहुंच सकते हो। तो अगर आपका सिक्स और सेवन ईयर्स है तो दो पॉइंट्स एक्स्ट्रा मिलेंगे, ऊपर डाल दूंगा, आप देख सकते हो। तो उसके हिसाब से अगर आपके पास फाइव और सिक्स ईयर का एक्सपीरियंस है, कोई अडेप्टेबिलिटीज़ के पॉइंट नहीं है, तो आप एलिजिबल ज़रूर हो, बट नॉमिनेशन लेने से आप बहुत दूर हो, because cut off बहुत ऊपर जा चुकी है। तो आप अपना अपना फैसला पूरी रिसर्च करने के बाद लीजिए। कोई एजेंट बोल रहा है उसको पैसे मत दीजिए, पहले आप खुद रिसर्च करें, उसके बाद देखें। I hope आपको ये वीडियो अच्छा लगेगा। आप सब्सक्राइब कर सकते हैं और आप नोटिफिकेशन का बेल आइकन ज़रूर प्रेस करिए। Thanks for watching this video.